Back to all of you on Science Clear Classes आप सबका स्वागत है Science Clear Classes पर और मैं आज ये जो वीडियो बना रहा हूँ ये आपके नहीं एक Master वीडियो साबित होगी और इसमें फुल रिवीजन मैंने कराया है और बिल्कुल जो है पूरी तरीके से जो आपका कल एंट्रेंस है उस सबके नहीं जो है All the Best आप सबको बहुत जादा Class 9 का जो एंट्रेंस होने जा रहा है और मैं इसमें पूरा एक करीब होल वीडियो लेकर आया हूँ जिससे कि आपके एक होल रिवीजन हो जाएगा और बहुत तेजी से क्यूक रिवीजन हो जाएगा तो इस वीडियो को जो है लास तक देखिएगा इसके बिलकुल मत करिएगा और इसको पूरा वीडियो देख लीजे ताके आपका टेस्स बहुत अच्छे से हो जाएगा जो Science portion है इंशालला बहुत अच्छा हो जाने वाला है आपका इस पीडियो को देखने के बाद तो जुड़े रही है हमारे चैनल के साथ और नेक्स्ट येर के निए 2021 के निए भी हम तैयारी इस पर करा रहेंगे स्टार्ट करेंगे क्लास 11 के निए भी और क्लास 9 के निए भी तो जुड़े रहे है चैनल के साथ और इसे जादा से जादा जो है जो नए वीवर्स हैं हमारे वो जादा सबस्क्राइब करें और उस जादा है और जो पुराने वीवर्स है Quand Sign उ लाइक ज़रूर करते रहें और जितने लोग हमारे साथ जुड़ें उन सब का बहुत बहुत धन्यवाद और बहुत बहुत शुकर गुजार है हम उनका कि वो हमारे साथ रहे शुरू से हमारे साथ है तो thank you very much to all of you which supported to make enable to us video making so please stay tune with my channel हमारे चैनल के साथ stay tune रहे तो आपका time जादा ना लेते हुए मैं शुरू करता हूँ video क्योंकि आज आपका बहुत crucial time है वस आपसे गुजारिश है कि चैनल को जादा सब्सक्राइब और जादा से जादा शेयर करिए मैं आपको बहुत जल्दी में क्यूकर रिवीजन कराऊँगा ये एक master वीडियो है यदि आप इसको देख लेंगे तो आपको जो है बहुत अच्छे से आपका एक रिवीजन हो जाएगा थैंक यू वेरी मच देखे हम आगए चैप्टर फस्ट में इस चैप्टर से सिर्फ आपको पढ़ना है आपको खरीफ क्रॉप्स पढ़नी है और रभी की क्रॉप्स पढ़नी है मैंने आपको पढ़ाया भी है वीडियोज में कि ये क्रॉप्स जो होती है खरीफ की वो लगबग रेनी सीजन में जो है बोई जाती है और जनरली जून टू सेप्टेंबर बोई जाती है इनके एक्जामपिल्स है पेडी, मेज, सोया बीन, ग्राउंड नट एंड कॉटन एंड खरीफ क्रॉप ये खरीफ की क्रॉप है और रभी की क्रॉप की अगर हम बात करें तो ये अक्टूबर से लेके मार्च तक जो है बोई जाती है याद रखेगा अक्टूबर से मार्च तक ठीके और जो है जैनी इनको जो है आप क्या कहते है रभी की क्रॉप कहते है और ये है आपकी वीट, ग्राम, पी, मस्टर्ड और लाइन सीड तो ये आप याद रखेगा इस चैप्टर में यही इंपोर्टेंट है जादा और इसके बाद जो है इस चैप्टर में कुछ और इंपोर्टेंट चीजे है जो नीचे आएंगी इसके बाद इस चैप्टर में इंपोर्टेंट है टिलिंग और पिलफिंग क्या होता है और टिलिंग और पिलफिंग क्यों होती तो process of the loosening and turning of the soil is called tilling जो process है loosening और टिलिंग करने की मिट्टी को उसको पिलफिंग या जो है tilling कहते हैं इससे मिट्टी क्या हो जाती है इससे मिट्टी जो है soft हो जाती है जिससे के water capillaries जो बन जाती है जिससे के पानी evaporate होने का खतरा होता है खेत में वो खतम हो जाती है तो इसमें तिलिंग और पिलफिंग भी है, याद करिए, इसको नीचे फिर आगे हम ले लेंगे, और जो important है, हो किसनी यूज होता है, तो एक हो जो है simple tool होता है, जिससे आप क्या कर सकते, weed को remove कर सकते, simple tool है यह जिससे आप क्या कर सकते, remove कर सकते, weed को, ठीक है, उसके बाद next आजाएंगे हम नीचे, हो को दिखाया गया, यहाँ पर cultivator की अगर बात करें, तो cultivator से वही काम लिया जा रहा है, जो काम पहले हो करता था, वही काम अब cultivator कर रहा है, तो यह याद रखिएगा, sawing के निए किस, उसका इस्तिमाल करते हैं, यह से question एक बार पूछा भी गया तो इसके निए याद रखिएगा जो traditional tool की अगर हम बात करें, traditional tool का मतलब होता है, जो पहले से परंपरा में चले आ रहे हैं, तो इसमें जो है funnel होता है, और इसको जो है two or three pipes में sharp end में बने रहता है, तो यह इसमें important है, इस chapter से, इसके बाद seed drill, seed drill का इस्तेमाल किसके निए ह होता है, आजकल seed drill का इस्तेमाल, seed को बहुने के नहीं होता है, याद रखिएगा, उसके बाद next, इसमें point है, important है, manure और fertilizer, manure और fertilizer में छोटा सा difference है, याद कर लीजी, बहुत simple सा difference होता है, manure की अगर बात करें, तो manure जो है, प्राकरतिक रूप से मिलने वाला fertilizer है, और fertilizer में में मे होती है, उसे fertilizer कहते हैं, और जो इनसान की नहीं मतलब, चीजों से मिलती है, पत्तों से, और जानवरों के गोश, मगर चीजों से मतलब, उनके fossil से, उसको क्या कहते है, उसको manure कहते है, तो याद रखिएगा यह, इसमें important है, उसके बाद नीचे आ जाएंगे हम, fertilizer में क्या क्या होता है, fertilizer में NPK होता है, NPK का मतलब होता है nitrogen N से, और P से phosphorus होता है, और K से होता है potassium, तो यह याद रखिएगा, NPK, nitrogen, phosphorus, potassium, यह तीनों चीज़े हैं, हाद के कट्टे में रहती हैं, ठीक है, उसके बाद next चीज़ आ जाएंगे, हमें आपे crop rotation, crop rotation क्यों करते हैं, crop rotation इसनिए करते हैं, ताके हमारी field के अंदर जो मिटी है, उसकी fertility है, वो अच्छी से बनी रहें, तो इसनिए हम इसको करते हैं, और leguminous plants में, rhizobium नाम का bacteria पाया जाता है, जो leguminous plant को क्या करता है, वहाँ पे nitrogen fix करता है, rhizobium एक नाम का bacteria होता है, leguminous plant का मतलब होता है, ऐसे plant जिन पर फली आती है, जैसे मटर का पौदा, सेम का पौदा, etc, ठीक है, नीचे आ जाएंगे, fertilizer manure में difference दिया रखा, तो इसमें कोई पताई दिया मैंने आपको, यहाँ टेविल में भी दिया है, यह man-made inorganic salt है, यह जो है, और गैनिक होते हैं, ठीक है, उसके बाद बात करें इसमें इसके system याद रखिएगा, इंडिया में जो 90%, जो 60-90% से चाही होती है, वो कैसे होती, इससे question आ सकता है, ठीक है, तो irrigation याद रखी, supply के पानी की, जो है, regression कहते हैं, sources of irrigation क्या-क्या हैं, और इंडिया में क्या-क्या चीज ज़्यादा है, तो wells हैं, traditional तरीके हैं, moat और pulley system, chain और pump system, ये इंडिया में जो है traditional systems है, ये moat आपको दिखाई गई है, और उसके बाद नीचे चित्रक पे देखेंगे, अगर नीचे figure में देखेंगे, तो ये chain pump दिखाया है इनोंने, ये chain pump है, ये है chain pump, और इसके बाद ये ढेकली system है, तो ये भी regression system में याद रखी, chain, ये रहट system है, जिसमें जो हैगा bell लगा दिया जाता है, और bell इसको खीशता रहता है, तो ये रहट system है, तो इसके बाद जो है, ये उका, उसके बाद modern methods है, modern methods में sprinkler method आता है, इसको sprinkler method कहते है, ये जो method दिखाया गया है, इसको sprinkler method कहते है, याद रखिएगा, drip system है, इसमें आप यह नेक्स नीचे आ जाएंगे आपका प्रडक्शन फ्रॉम वीड्स वीड्स क्या है वीड्स जो है unwanted plants होते हैं जो खेतों में बहुत हुआ है वीड्स क्यों कहते हैं और इनको फ़्टम करने की है पहले विनोइंग समझ लेंगे हम थ्रेशिंग विनोइंग कुछ टर्म रह गए थे ठीक है तो यह हम समझेंगे थोड़ा सा यहाँ पर वीड को वीडी साइड कहते हैं अभी बताया था मैंने जो वीड को खतम कर देते हैं कैमिकल वीडी साइड कहते हैं टू-फोल्डी इस के नहीं आज के लिए नहीं मशीन आ गई है जिसको हम जो है कंबाइन कहते हैं देखिए कंबाइन कहते हैं ठीक है तो इसके बाद जो है हर्वेस्ट के उपर कुछ फैस्टिवल भी हैं इंडिया में इससे कुश्चन आ सकता है जैसे लोरी पंजाब में मिनाया जाता है इसके बाद अगर हम बात करें स्टोरेज की तो सरकार भी कुछ को स्टोर करती है और कुछ को नहीं स्टोर करती है तो इसमें जो है एफसी आइ इसके निए काम करता है एफसी आई याद रखेगा इसको FCI का मतलब है Food Corporation of India भारतिये खाद निगम Food Corporation of India करके इसको कहा जाता है FCI तो ये इसको जो है store करने का काम करती इस chapter से इत नहीं पढ़ना है पहले chapter से दूसरे chapter में हम पहुँचेंगे अब इस chapter में important चीज ये है कि viruses कौन सी बिमारी फैलाते हैं तो viruses जो बिमारी हैं फिलाते हैं वो मैं आपको underline करके दिखा रहा हूँ इसमें common cold, influenza और ये सब virus disease हैं नीचे जो disease दिये रखी है dysentery, malaria, ये proto-joa की diseases है और नीचे जो TB, typhi, tuberculosis जिसको कहते हैं ये सब diseases जो है bacteria की diseases है तो ये दोनों, त्रीनों चीजे जो है बहुत अच्छे से आप याद कर लिजिए आप लोग उसके बाद जो इसमें important चीज बचती है ये यहाँ पर जो है bacteria phage का चितर दिखाया इनोंने bacteria phage कहते हैं ऐसे virus जो bacteria को infect कर देते हैं उन्हें bacteria phage कहते हैं bacteria phage microorganism हमारे लिए फायदा भी पहुचाते हैं जैसे कि दूट से दही को बदलने का काम जो करता है वो lactobacillus करता है याद रखिएगा lactobacillus इसको ये फायदा करता है हमें और रवा वगेरा बनाने के नहीं इडली वगेरा से जो हम रवा बनाते हैं रवा अगेरा से जो इडली बना लेते हैं ये भी जो है इसके नहीं हमारे पास एक bacteria ही काम करता है तो हमारे लिए microorganism फायदे मंद भी हो सकते हैं बात करेंगे fermentation क्या है शराब किसी भी sugar को converted के दिया जाता है alcohol में या yeast के द्वारा इस process को fermentation कहते हैं लुइस पास्चन ने fermentation 1857 में खोजा ये भी question अच्छा है पूछा जा सकता है आप से तो उसके बाद जो है commercial use है जैसे आपने पढ़ा है large scale पे जो alcohol का production है वो का इसे होता है वो आपका जो है गन्ने से होता है wine और acetic acid वगएरा इससे बन जाता है तो इस तरीके से जो है इसमें बन जाता है इससे question और बनेगा antibiotic क्या होती है और antibiotic किसने खोजी थी तो antibiotic जो खोजी थी Alexander Fleming ने जिनका नाम आपको नीचे मिल लेगा ये Alexander Fleming है इन्होंने antibiotic खोजी और antibiotic को बनाया सबसे पहले walksman ने था तो इन दोनों को जो है जो है एक mutually जो था Nobel Prize दिया गया इसके नहीं है इसके बाद इस chapter से जो important चीज़ बचती है Edward Jenner की बात बचेगी Edward Jenner ने जो है vaccine खोजी smallpox के नहीं ये जो figure बनी Edward Jenner है इन्होंने vaccine खोजी थी Edward Jenner ने किसके नहीं है smallpox के नहीं है जो important question बनता antibodies क्या होती है antibodies body के अंदर जो है डोगों से रक्षा करने के नहीं होती ये भी याद रखिएगा इसमें इस chapter से और जो important चीज़े हैं मैं आपको बता रहा हूँ जो important बचादा है harmful micronism यहाँ पे दिये गए हैं जो organism इंसान को नुक्सान पहुँचाते हैं उनने pathogene के याद रखिएगा बिमारी फिलाते है authors pathogene के यह इन pathogenes को कुछ ले जाने के नहीं चीज़ें होती हैं उने carriers कहते हैं या फिर vector भी कहते हैं carrier का का काम करते हैं और vector भी कहते हैं vector का मतलब जोन disease के pathogenes को ले जाएं ठीक है तो इसमें जो है कमनी केबिल डिसीज दो तरहीके की होती है कमनी केबिल और नौन कमनी केबिल कमनी केबिल का मतलब ऐसी डिसीज जो एक आदमी से दूसरे आदमी को हो जाए जैसे कॉलरा है, कॉमन कोल्ड है, चिकिन पॉक्स है tuberculosis इसे भी cushion पूछा जा सकता है कि communicable disease कौन सी है और non communicable कौन सी है तो cholera, common cold और chicken pox और tuberculosis जो है तीनों चारों ये जो है communicable diseases है इसमें पूछा जा सकता है cushion और आ सकता है यहाँ पे जैसे malaria का जो vector है वो कौन है तो malaria का जो vector है एनाफलीज mosquito है याद रखिएगा इसका carrier है और इसका जो parasite होता है वो malaria, prasmodium, vivax होता है malaria का याद रखिएगा और edis जो मच्छर होता है वो dengue virus को लिफजाने का काम करता है ये भी याद रखिए इसमें important है चीज है ठीक है उसके बाद next question हो जाए और next चीज होगी यहाँ पर जो important है यह बहुत अच्छा करके इन्होंने एक table दिये NCRT में आप यहाँ से पढ़ लीजिएगा बहुत बढ़िया table है यह इसमें इन्होंने बताया है tuberculosis bacteria को bacteria से होती है measles virus से chicken pox virus से polio virus से cholera bacteria से typhide bacteria से hepatitis A virus से malaria protozoa से और इसका mode of transmission है मैं आपको नीचे से दिखा रहा हूँ इसका mode of transmission है यह भी इन्होंने इसमें दिखाया है तो आप इससे बढ़िया करके stable को देख लीजी ताके आपको याद हो जाएगा यह और malaria protozoa उसके बाद Robert coach की बात करेंगे इन्होंने एक बैक्टीरिया खोजा था Robert coach ने 1876 में इसको बेसिलस एंथरेक्स कहते है इस डिसीस को एंथरेक्स डिसीस को इन्होंने खोजा उसके बाद चुछ पिलांट्स में बिमारीये फैलाते है इनका जो है हमने यहाँ पे दिया है सिट्रस केंकर बैक्टीरिया करता है और यह होता है नीबू में तीकर लैमन में होता है याद रखिएगा रस्ट ओव वीट नीचे वीट से ही पता चल जाएगा कि वीट की बिमारी है यलो वेन मोजिक और भिंडी बिंडी के अंदर हो जाती है यह वायरस से हो जाती है और टांसमीशन इसका एयर से इसका एयर सीड से और इसका इंसेक्ट से तो याद रखिएगा उसके बाद जो है फूट प्रिजर्वेशन की बात करेंगे food preservation का मतलब है food को बचाना इसके नहीं जिस चीजों का इस्तेमाल करते हैं उनको preservative कहते हैं याद रखिएगा इसमें कई सारी चीज़े आप डाल सकते हैं common salt भी डाल सकते हैं तेल भी डाल सकते हैं preservation by sugar जितनी चीनी जादा होगी चीजों में जो है वो खराब कम होती है oil और vinegar जादा होगा सिरके में या सिरका वगेरा जगर हम रखते हैं तो या फिर कोई अचार रखेंगे तो इसमें जो है अचार में अगर तेल नहीं होगा तो फिर वो अचार जो है खराब होजागा पास्चुराइजेशन क्या है पास्चुराइजेशन का मतलब होता है दूद को 15 से 70 डिगरी सेल्सियस पे 15 से 30 मिनट तक लगभग जहें उबालना होता है इसे पास्चुराइजेशन कहते हैं नाइटोजन की fixation की अगर हम बात करें तो नाइटोजन जो fixation है नाइटोजन fixation की अगर बात करें पहली बात तो कुशन यहां पर यह बन जाता है कि fix क्यों होती fix का मतलब यह है कि इसके जो है उक्साइडों में आपको चेंज करना है तो राइजोबियम पलसेज वाले प्लांट में मिलता है जोने लेग्यूम पलांट भी कहते है मैंने अभी आपको पीछे समझाया ही था तो यहां से यह कुशन बन सकता है ठीके उसके बाद जो है इस चैप्टर से कोई जादा कुशन बनने की नहीं उम्मीद होगी ठीके उसके बाद यह साइकिल दे रखी जोने यहां पर देख लीजिए एक नाइटोजन साइक ही लिए चाहे तो इसका जो है स्कीन शॉर्ट या बुक्स से पड़ी लीजिए ठीके उसके बाद हम नेक्स चैप्टर में पहुचेंगे इस चैप्टर से कुशन बनेगा कि polymer क्या होतے है या polymer किसको कैसे बन जाते हैं तो polymer monomer से बनते हैं आपने पड़ा है monomer के single unit को जोड़ के polyver बनाते हैं ठीक है तो इसमें याद रखियेगा और उनको जिन से ही बनाते हैं उनको monomer कहते हैं ठीक है क्या गहते हैं monomer उसके बाद types of अगर synthetic fiber की बात करें तो rayon को artificial silk कहा जाता है अच्छा point है test के view से याद रखिएगा nylon की discovery 1931 में हुई ये याद रखी और nylon दो चीजों से बना इसका नाम जो इस तरीके से बनाया गया N से है new और Y से है york और L O N से होता है लंदन तो new york को लंदन में इसकी discovery हुई इसे मिला के जो है nylon कहा जाने लगा उसके बाइस में और कुछ important नहीं है इसके नीचे एक चीज़ और important है इसमें जो मैं आपको बताऊंगा अभी test के view से एक petrochemical बहुत important term है petrochemical का मतलब होता है all the synthetic fibers are prepared by a number of process using raw materials जो चीज़े रा मैटेरियल ऐसे से बनाई जाए जिनका जो औरीजन है वो पैट्रोलियम उनको पैट्रोगेमिकल्स कहते हैं याद रखिए कि बहुत important चीज़ थी उसके बाद प्लास्टिक की अगर बात करें तो प्लास्टिक में बहुत जादा कुछ नहीं पूछे जाने की उम्मीद है सिर्फ इतने से पूछी जा सकती है कि thermoplastic क्या है और thermosetting क्या है तो polythene और PVC जो हैं दोनों आपके क्या है thermoplastic हैं और thermosetting प्लास्टिक की अगर बात करें तो वेला माइन वगेरा जो है थर्मो सेटिंग प्लास्टिंग है ये आपको याद रखिएगा इसमें अच्छा कुश्चन होगा प्लास्टिक पूर कंड़क्टर होते हैं लाइट के याद रखी इसी निये करंट उसमें नहीं आता तो ये भी इलोजीगल तरीके से खतम हो जाती है असानी सिप माइक्रोप्स के जरीए उनको बाइगरेडिबिल कहते हैं और जो माइक्रोप्स के जरीए से खतम नहीं होती है उनको नौन बाइगरेडिबिल कहते हैं तो ये जो है आपका बाइगरेडिबिल और नौन बाइगरेडिबि reuse और recycle recover and refuse ठीक है तो ये पांच जो आर है इनको याद रखी पूछा जा सकता है आप से ठीक है ये तीन चेप्टर का हमने revision इसमें करा दिया है लेकिन हमने ये master वीडियो बनाई है तो आप इसमें जो है जुड़े रही है थोड़ा सा break लेना ज़रूरी था इसलिए हमने एक छोटा सा break ले लिया है और इस break के बाद जो हम फिर से चौथे chapter पर पहुचेंगे और चौथे chapter का जो important चीज़े हैं वो हम आपको अभी कराएंगे तो जुड़े रही चैनल के साथ और इसको जागा वीडियो पसंद आई हो तो share और like जरूर करिए properties याद रखिए malleability properties होती है metals की जिसके जरीए से उनको जो है चादर की रूप में लपेट के बनाया है चादर लपेट की रूप में फैलाया जा सकता है ductility का मतलब उसके तार बनाया जा सकते हैं याद रखिए नीचे जो है metal sonorous होती है यह जानते हैं आप तो यह उनको ने एक जगा लिख दिया अच्छा करके hard होती है, lustrous होती है, malleable ductile sonorous और good conductor of heat and electricity होती है यह भी याद रखिए metal के बादे बच्छा त्रहां से दिया है उनको ने उसके बाद metal पानी से rate करती है, नहीं करती है तो कुछ तो direct कर लेती है जैसे sodium है और potassium है, लेकिन कुछ जो है ठंड गरम पानी से करती है, कुछ steam से करती है metal reaction, ठीक है reaction with basis, base से reaction करती है जब कोई metal base से reaction करती है तो याद रखिए hydrogen gas को छोड़ती है pop sound के साथ यहाँ पर क्या निकलती है, hydrogen gas निकलती है याद रखिएगा इसको displacement reaction में क्या होता है displacement reaction में जो एक चीज होती है वो दूसरी चीज को छोड़ देती है और दूसरी वाली दर आ जाती है जैसे cu so 4 पिलाज जिंक है, तो हो जाएगा z n so 4 पिलाज सी यू copper अलग हो जाएगा यहाँ पर और z n so 4 यहाँ पर आ जाएगा ठीक है, उसके बाद next ले लेंगे यह chapter तो कलगबग complete होगे, इसमें बस यह याद रखिएगा phosphorus को पानी में रखा जाता है और sodium को kerosene में रखा जाता है, यह भी याद रखिए, phosphorus को काई में रखा जाता है, पानी में, ठीक है यह भी याद रखिएगा, क्योंकि reactive होते है, sodium और phosphorus उसके बाद next question है call and petroleum की अगर हम बात करें तो एक होता है inextractable sources, एक होता है extra stable sources, बहुत असान है inextractable sources, उन sources को कहते हैं जो quantity में, जो है, unlimited है nature में, और जो है एक दिन इनसान की activity से खतम नहीं होंगे, जिसे sunlight और air और exhaustible sources, उनको कहते हैं, जो इनसान की activity से एक दिन खतम हो जाएंगे, wild life minerals, coal, petroleum, नेचर कहती है, I pay to need not to greed, इस process को याद रखी, यानि नेचर जो need होती है, इनसान की, उसको pay करती है, लेकिन greed को pay नहीं कर सकती, coal की अगर बात करें, तो coal के चार type होते हैं, इसमें, जो है जादे important नहीं, कुशन बनेंगे इसमें सिव इतना बन सकता है, कि यह कैसा fuel है, तो यह fossil fuel है, याद रखिएगा, anthracite सबसे अच्छा coal होता है, coal का अच्छा बुरा होना, उसके carbon content पे होता है, ठीक है, तो bituminals जो है petroleum product है, और coal तार वगेरा के यह याद रखी, coal तार, coke यह थोड़ा सा देख लीजिए, बुक से coke क्या है, tough porous black होता है coal तार का इस्तमाल liquid होता है और सड़क डालने की नहीं करते हैं, लगबग 200 substance मिले होते हैं इसके अंदर, तो इस तरीके से यह चीज याद रखी, coal gas की अगर बात करें तो इसमें क्या होता है coal gas सबसे पहले New York में use की गई थी, first time, street lighting के नहीं है, और यहाँ पर source of heat का इस्तेमाल किया गया rather than light, ठीक, उसके बाद next की अगर हम बात करें तो यहाँ पर नीचे बच्चता है आपका petroleum, petroleum भी इसी तरीके से जैसे coal बने, ऐसी लाखो साल पहले नीचे दब गए, और पहला जो कुँआ था, यह पूछा जा सकता है क्योंकि NCRT में है यह यह पैने, पैने, सिल्वेनिया USA में खोजा गया, ठारा सो उन्सट में तेल का कुँआ, अब इंडिया में काफी जगा है, इंडिया में सबसे पहला जो खोजा गया था, वो माकूम इन्डिया में उइल जो है, असाम गुजरात, महामॉंबई हाई और गोदावरी और किष्णा बेसिन के रिवर में मिलता है, तो रिवर के बेसिन में मिलता है Refining और Petroleum का मतलब है Petroleum को निकालना, Petrol के चीज़ को निकालना कहां कहां है आपके उत्तर प्रदेश में जो है मत्थुरा में है पेट्रॉलियम की रिफाइनरी तो याद रखिए नेच्रल के सी एजी होती है सी एजी का मतलब है आपने पड़ा है कंप्रेस्ट सी से कंप्रेस्ट और नेच्रल गैस याद रखिएगा सी एंजी का फायता यह है कि सी एंजी जो होल बर्न हो जाती है लगबग और उसकी बात जो है उसकी कोई भी प्रदूशन नहीं करती है एक टेबिल दी है इनों ने पेट्रॉलियम की और सारी चीजों की जैसे कि अगर हम पेट्रॉलियम गैस की बात करें एल पीजी की तो हॉम अंडिस्ट्री में पेट्रॉल का मोटर फ्यूल एवियेशन फ्यूल सॉल्वेंट और ट्राइ किलीनिंग में केरोसीन का इस्तेमाल फ्यूल फॉर स्टॉब में लेम्स में जेट एरक्राफ्ट में डीजल का इस्तेमाल हैवी मोटर वेकिल लुब्रिकेशन लुब्रिकेटिंग ओयल का लुब्रिकेशन में पेराफीन वैक्स का और ओइन्मेंट केंडल वैसलीन में बिटुमिनस का पैंट्स में और सिर्फ फेसिंग में तो इस तरीके से जो इनका इस्तिमाल करते हैं हम पैट्रॉलियम की रिफाइनिंग हो गई है उसके बाद अगर हम बात करें कि पाइप का सबसे जादर CNG का नेटवर्क का है तो यह वडोधरा गुजरात में है याद रखिएगा और इंडिया में एक संस्थान है जिसे PCRA कहते हैं यह भी याद रखिए PCRA का मतलब होता है पैट्रॉलियम कंजर्वेशन रिसर्च एसोसियेशन है यह PCRA यह जो है टिप्स वगएरा देता है कि कहां कुँआ खोदा जा सकता है और कहां पे कुँआ खोदने में टेंप्रेशर है जिस पर कोई चीज जलना शुरू कर देती है इगनीशन टेंप्रेशर की इस पर कुश्यन पूछा जा सकता है कि किसका इगनीशन टेंप्रेशर सबसे कम होता है किसका सबसे जादा होता है या फिर इसका इंक्रीजिंग और देर सकते इंगनिशन टेंपरेचर का तो याद रखिए ठीक है मार्च स्टिक की जो हिस्ट्री है उसको थोड़ा से देख लीजेगा जो यह जो है किस किस चीज का लेपन होता है एंटी मनी ट्राइसलफाइट का पोटेशियम किलोरेट का वाइट इसके बाद नेक्स्ट कुशन नेक्स्ट चीज है इसमें कमजशन जो है में क्या होता है कमजशन में जो है CO2 बनती है याद रखिएगा आगे फिलेम की नीचे बात कर रहे हैं वो फिलेम के कलर्स हैं और फिलेम की उपर जो है ताखत की बात कर रहे हैं देखिए बहुत अच्छी फिगर बनाई है NCRT में यह जो है आउटर जोन है यह कंप्लीट क ब्लैक ठीक है नीला पीला और सॉरी नीला पीला काला ठीक है नगर पालिका से याद रखिएगा नीला पीला काला ठीक है आईडियल फियूल उसे कहते हैं जो अच्छी तरीके से जो है स्टोर हो जाए चीप हो सस्ता हो इधर से इधर और ले जाने में असानी हो तो इस होती है तो ये बहुत अच्छी टेपिल शांदार टेपिल है इसको याद कर लिजेए इससे आपको टेबल से याद हो जाएंगी जादा काम्जेशन से हमें नुकसान हो रहा है एंवार्मेंट को फो ग्लोबल वार्मिंग हो रही है गिलोबल वार्मिंग का मतलब यह है कि प्रतिवी पे गर्मी का बढ़ना गिलोबल वार्मिंग है ठीक है और इस तरीके से जो है गिलोबल वार्मिंग बढ़ती रही तो एक ना एक दिन जो है जो पोलर ग्लेशियर है वो मेल्ट हो जाएंगे कॉस्टर एरिया वगे गिलॉबल वर्मिंग के नी मैनली रूप सेero2 तरदाई है ये भी याद रुखेगा उसके बाद next chapter लेंगे इस chapter में पूछा जा सकता है wildlife centuries के बारे पूछे जा सकता है ऐसे area जहा है animals को protect किया जाता उसे wildlife century कहते है national park की अगर बात करें तो जो wildlife के नहीं reserve कर दी जाते है area जहां पर उनको जो है उस habitatION and natural environment में रखा जाता है biosphere reserve की अगर बात करें तो यह large areas होते हैं protected करते है conservation को उसके बाद biosphere reserve की अगर बात करें तो biosphere reserve का मतलब होता है एक बड़ी सी जगह जंगलों में और जिसको आप reserve कर दे बचाने की नहीं उसको इंडिया में पहला नेशनल पार्क कार्वेट नेशनल पार्क था याद रगी बहुत अच्छी करके इन्हों ने एक टेबिल दी ये पंचमडी बायस वर रिजर्फ के बारे में बताया है इन्होंने चित्र से उसको धिवड़ा सा अच्छे से देख लीजिएगा फिलोरा प्लांट्स के गुरूप को कहते हैं फौना एनिमल्स के गुरूप को कहते हैं याद रखी किसी एरिया का ये कुछ एक्जामपिल्स हैं आपको नीचे दिये गए हैं जो आजकल जो है आपको क्या हैगा कि ये एक तरीके से जो है फौनार और फिलोरा और फौना की बा जाली कहीं और नहीं मिलती हैं और या खत्रे में हैं इसको है क्या जह एंडमिक जोन कहते है दुख़एएं तो पँंचमड़ी बाईस्फरिजम में बाईसं वगेरा ग्रेट इंडियन डिजार्ट वगेरा यह जो है यह सही यह वाईल्ड मेंगो दिखाया गया है ये दिरे दिरे अब भजो है खतम हो रहा है ये वाला wild mango है ये तो ये दिरे दिरे खतम हो रहा है तो इसको जो है खतम होने से बचाने के नहीं ये जो है जगा-जगा जो है endemic species गोशित कर दिया गया wild life Forestов थैंजे आपको ठीक है और इसमें जो है जो इंपॉर्टन चीज है वाइड लाफ सनिचुरी जिसके बाद नेशनल पार्क है मैंने बताया था आपको के जो हैगा एक वोर्ड पे लिखा है मालीजी सत्प्रा नेशनल पार्क इसका मतलब ये है कि वहाँ पे जो है नेशनल पार्क बनाया गया इसको याद रखेगा प्रोजेक्ट टाइगर का मतलब था कि उनको जो है टाइगर को बचाना है ताकि संख्या दीरे दीरे टाइगर की कम हो रही है ठीक है यह आपको टाइगर नीचे दिखाया है इन्होंने टाइगर जो है यहाँ समें दे रखा है तो इस तरीके से बारा सिंगा वगेरा भी जो है आजकल एक्स्टिंक्ट की शेडी में हो गए है ठीक है तो इसको भी याद रखेगा वाइड वफेलो एको सिस्टम की अगर हम बात करें सोड़ी यह नीचे थोड़ा चला तो उसको आप जो है क्या कह सकते हैं उसको इको सिस्टम कह सकते हैं रेट डाटा बुक एक बुक होती है याद रखे इसके पेज लाल नहीं होते हैं सिर्फ डेट डाटा बुक उसका नाम है इसमें एक्स्टिंक्ट इसमें एंडेमिक इसमें एंडेंजर्ड स्पेशीस का ज जाता है किसी जानवर का तो वो जगा से माइग्रेट हो जाता है से माइग्रेशन कहते हैं उसके बाद रिसाइकलिंग ऑफ पेपर है इसमें पेपर को हम रिसाइकलिंग कर लेते हैं रिफोरस्टेशन बहुत असा शब्द है रिफोरस्टेशन का मतलब होता है आपको दुबा आगे भी है इसमें तो वो chapters भी हमें आपको कराने लेकिन एक breaks भी जरूरी है और आप जो है अगर इस पूरी वीडियो को एक साथ ना देखे तो इसको रुक रुक के देख सकते हैं क्योंकि आपको याद भी करना है और जो जो चीजे important लगे हैं जो मैंने आपको बताई हैं व तो अच्छे से इस वीडियो को देख लीजेगा एक बार ठीके और हम इसकी answer की जो है class 9 की कल को लगभग जो है 9 बचे अपने channel पर upload करेंगे तो वहां से आप science portion की बलके और portions की भी हम load कर देंगे लेकिन science की manually आपको authentic answer की मिल जाएगी कल 9 बचे तक ठीके तो जुड़े रह इस chapter में जो important चीज बनती है वो सबसे जादा important है कि cell की discovery किसने की 1665 में Robert Huck ने याद रखिए ये fact इनों ने अपनी किताब micrographia में भी लिखा इसको भी याद रखिए और सबसे पहली living cell anti-1-leven hawk ने देखी थी ये भी याद रखिए इसको not कर लीजिए चाहें सबसे पहली living cell anti-1-leven hawk ने खोजी थी किसने खोजी anti-1-leven hawk ने याद रखिए गा उसके बास cell basic structural unit है सब पढ़े हैं आप ये सब ठीक इसमें important नहीं है cell single भी हो सकते हैं जानवर multi-celler भी हो सकते है number of cell अलग-अलग varies करती है ठीक है एक WBC human cells में ऐसी cells होती है जो अपना shape बदल सकती है amoe amoeba की तरह तो ये कुशन अच्छा बनता है यहां पर एम यू पूछ सकती है कि जो white blood cells होती है human में वो amoeba की तरह अपना size जो है change कर सकती है ठीक है shape of cell कई तरह की cell होती है जैसे अगर हम amoeba की बात करें तो amoeba पर एक pair होते हैं जिने pseudopodia कहते हैं दिख रहा होगा आपको pse सीडो पोडिया का काम होता है कि वो उसको feet बोजन भी कराता है चलाता भी है तो यह amoeba में होते हैं जूटे पैर कहते हैं इनको उसके बाद size of cell varies करता है smallest cell जो है हमारी smallest cell जो है अब की जो है अलग-अलग होती है ठीक है और largest cell कितनी बड़ी हो सकती है वैसे virus सबसे चोटे हो होती है ठीक है उसके बाद cell membrane है part पढ़ लिजेगा इसका कोई खास नहीं cell wall plants में होती है बैक्टीरिया में होती है और फंगी में होती है लेकिन animal cell में cell wall नहीं होती है याद रखिएगा cell membrane हो सकती है सब में nucleus ठीक है साइटो प्लाजम उस जगा को कहते हैं उस arena को कहते हैं जि भी अच्छा याद रखी प्रोकेरियोटिक और यूकेरियोटिक मैं आपको एक्जामपल बता दे रहे हूँ बिलू ग्रीन एलगी बैक्टीरिया और जो माई जो आपका वो हैगा माईको प्लाजमा या पीपी एलो इन्हें छोड़के सारी cell जो है यूकेरियोट होती है बस प्लास्टिड जो है कलर को देते हैं ठीक है कमपरीजन दी रखी इन्होंने एक एनिमल सैल की प्लांट सैल के साथ कमपरीजन है बहुत अच्छा करके यह कमपरीजन उन्ने दी है तो आप इसको याद रखेगगा कि देखिए इसमें मैं आपको फिगर से समझा दे रहा उसके बाद नेक्स चप्टर लेंगे स्पर्म में तीन पार्ट होते हैं यह याद करने का कुछन है हेड, मिडिल पेस और टेल सेल जो स्पर्म होते हैं वो ओवा के अंदर जाता है याद रखिए फर्टिलाइजेशन फेलापियन ट्यूब में होता है यह याद रखिए इंटर्नल और एक्स्टर्नल का मतलब यह है जहां फर्टिलाइजेशन अंदर ही हो जाए बोडी के उसे कहते हैं इंटर्नल फर्टिलाइजेशन और जहां पर बाहर हो वहां से कहते हैं एक्स्टर्नल फर्टिलाइजेशन तो इसे IBF प्रोग्राम कहते है सबसे पहले दो सेल के मिलने से यानि फर्टिलाइजेशन होने से जाइगॉड बनता है और जाइगॉड फिर बाद में एम्ब्रियो में चींज हो जाता है याद रखिए ये इनोंने जो है एक जाइगॉड का एक्शन दिखाया ये इस तरीके से चलता हूँ यहाँ आ जाता है फिर उसके बाद एम्ब्रियो के बाद उसे फ्यूटस कहने लगते है एनिमल दो तरीके के होते हैं एक विवी पेरस एक ओवी पेरस विवी पेरस सीधे बच्चे देते हैं तितली अपना जो जीवन चक्र है वो लार्वा के जरीए पूरा करती है लार्वा बनाती है प्यूपा बनाती है उसकी इस प्रोसेस को मेटामॉर्फोसिस कहते हैं याद रखेगा हाइडरा में बडिंग दिखा करती है अब अमीबा में फिशन होता है ये डॉली की कहानी ही दे रखी है डॉली पहली जो है शीप थी से किलॉन के दरीके बनाया गया याद रखेगा ये चप्टर भी कम्प्लीट हो गया आपका एडम से पिल गले में होता है ये दे रखा है गले में इसके बाद हार्मोन की बात कर रहे थे हम हार्मोन केमिकल पधारत होते हैं जो बोड़ी में निकलते हैं और बोड़ी को एक्शन को चेंज करते हैं ये सीग्रेट होते हैं एंडोक्राइन गिलेंड से मेल हार्मोन की अगर बात करें तो testosterone male hormone है और female hormone की अगर बात करें तो estrogen है इसका बहुत सारा काम है estrogen जो है milk secret वगएरा कराता है memory gland वगएरा को develop करता है breast में इस तरीके से जो है ये important hormone है girls के निये estrogen milk secret कराता है memory glands को develop कराता है उसके बाद जो है तीसरी जगापे आ जाईए female में 10 से 12 साल की age को age of puberty कहते है और ये 45-50 तक रहती है ठीक है और लगबग 28 से 30 दिन में ovary जो है over mature होके बाहर कर दी जाती है periodic cycle या फिर जो है period कहते है mensuration का मतलब है period का जो है होते रहना menarch इसका starter है menopause इसके end को कहते हैं याद रखिएगा chromosome वो thread like structures है जो इनसान में जो है gene लेके जाती है x y chromosome boys में और x x chromosome girls में होता है इसमें यह याद करने का है यहाँ दिखाया है आगे figure में इन्होंने दिखाई दिया तो इससे देख लीजिएगा insulin sugar के नहीं responsible है इसके जादा निकलने शुगर हो जाती है adrenaline hormone जो है आपकी produce होता है balance करता है correct salt को ठीक है इसके लावा metamorphosis के नहीं जिस hormone की जरुवत इससे thyroxin कहते है ठीक है यह thyroid gland से आता है reproductive health की अगर बात करें तो हमें reproduction की तरफ से भी healthy होनी चाहिए जो है इसके बाद next chapter में आजेंगे force and pressure में तो कोई भी push और कोई भी pull force है यह आप याद रखेंगे इसमें कुछ जाद important चीज नहीं है forces के नाम याद रखिएगा ठीक है यह important है इसमें और force के type muscular force है जैसे यह याद रखिएगा याद रखने की चीज़ है यहां से कुछन बन जाता है के contact force कौन से होते हैं और non contact force कौन से होते हैं यह तो यह कुछन बन सकते हैं आप याद रखिए दौनों कुछन इस तरीके से पूछे जाएंगे friction एक oppose भी है और फाइदा भी है अगर जादा तेज़ चल ले हों तो friction हमें रोक लेता है और गिरने से भी बचाता है non contact force भी नीचे दे रखिए जैसे magnetic force है और दूसरे force non contact electrostatic force की अगर बात करें तो दो रखे हुए charge के बीच का force है gravitational force की अगर बात करें तो दो चीजों की आपसी चीजों की आगे की खीची ताखत है उसे gravitational force कहते हैं और उसके बाद हाँ यहाँ पर एक formula बनता है F बराबर M A वाला इससे cushion पूछे जा सकते F बराबर M A से और अगर आपको A निकलवाए तो F upon M कर दीजेगा M निकलवाए तो F upon A कर दिएगा और इसका जो unit होता है वो newton होता है याद रखी newton के नाम पर हमने इसका unit रखा है ठीक है तो इसमें यह important है इसके अलावा pressure का formula याद रखीगा pressure का formula होता है P बराबर F upon A यानि force upon area जिसका area जादा होगा उसका pressure कम होगा जिसका area कम होगा उसका pressure जादा होगा तो इसमें याद रखीगा और अगर F निकल वाए यहाँ पर pressure से तो F बराबर होता है P upon A sorry P into A ठीक है यह F हो जाएगा इसके बाद next important चीज़ है इसमें आर्किमडीस का principle वगेरा देख लीजेगा atmospheric pressure हमारे पास हल टाइम रहता है लगा हुआ ठीक है ताके हम चीज़ों को इसी वयाँ से fountain pain वगेरा से लिख पाते हैं ठीक है तो इतना pressure हमारे पास हर टाइम रहता है इसको याद रखिएगा ठीक है यह chapter आपका complete होगे उसके बाद friction में आ जाएंगे हम पुरा chapter बना दिया है इनोंने factors जो friction को affect करते हैं यह यहाँ से अच्छा cushion बन जाता है factors जो affect करेंगे friction को ठीक है तो यह याद रखिए friction एक जरूरी बुराई है बुराई इस नहीं है क्योंकि कई बार यह हमें नुकसान देती है हमें जो है मेहनत करनी पड़ती है जादा ठीक है कई बार हमें जादा मेहनत करनी पड़ती है तो यह थोड़ा सा जो है जरूरी है समझना ठीक है इसके बाद इसमें जो जादे important है हाँ इसका एक formula बनता है मैं उसका formula बता दे रहूंँ आपको इसका formula होता है एब बराबर US into R friction तीन तरह का होता है याद रखिए गाई static होता है friction static और rolling और आपका जो है एक और friction होता है जिसको आपको कहते है sliding friction ठीक है तो सबसे जादा friction होता है वो static होता है उसके बाद जो है आपका sliding में और फिर सबसे कम जो होता है उसके बाद वो rolling में होता है तो इस तरीके से जो है ये आपको याद रखनी है lubricants का इस्तेमाल इसको friction को खतम करने के निये लगाते है lubricants याद रखेगा rolling friction, sliding friction ये मैंने भी समझाई दिया आपको drag क्या कहते है जब कोई fillut के अंदर जो है जो आसमान में हवाई जहाद वगरा उड़ते है उनकी body streamline बनाई जाती है जिससे के वो हवा के friction को कम कर सकें और उसमें आसानी से उड़ पाएं ठीक है ये chapters friends तबले में जो होती है stretch membrane होती हमने पिछली वीडियो में अपनी एक बताई थी sound vibration से पैदा होती है पूरे एक figure से इन्होंने दिखाया है इसको तो इसमें ये जो है एक voice box से जिससे हई हम आवाज आती है गिलास में पानी भरने के बाद और उसको जो है अगर आप एक डंडे से मारेंगे तो music सा निकलता है इसे जलतरंग कहते है याद रखी है इसको यहाँ से cushion बनता है loudness आवाज vacuum में travel नहीं कर सकती ये भी याद रखी है sky जो sunlight होती वो travel कर सकती है कान के जो सुनने के नहीं responsible stage membrane है उसे ear drum कहते है याद रखीएगा the number of oscillation per sound second is called the frequency याद रखीए frequency का मात्रक hertz से इसे hz से दिखाते है इंसान 20 hertz से 20,000 hertz तक की आवाजें सुन सकता है इसे कभी-कभी वो आपको 20k लिख देगा khz लिख देगा तब भी मतलब वही होगा तो इसको थोड़ा से याद रखीएगा अवास की जो frequency है वो amplitude पर depend करती है यह भी important है यहाँ से उसके बाद जो important है यहाँ से कौन कितना sound पैदा करता है यह थोड़ा सा important अप लोग जैसे normal breathing 10 db, soft whisper 30 db, normal concentrate 60 db, busy traffic 60 db, average factory 60 db db का मतलब है decibel और यह sound का pollution है तो 80 decibel से उपर की आवाजें जो होती है वो आपको जो है partially physically painful होती है तो यह pollution भी करती है noise और music में फर्क है noise आपको जो है अच्छा नहीं लगता music pleasant sound को कहते है ठीक है तो यह फर्क है इसमें ठीक है यह मैंने भी बताई दिया कि इनसान जो है 22,000 हर्स की आवाजें और डीबिल है इसके नीचे की आवाजें इंफरा सॉनिक और उपर की आवाजें 20,000 के अल्टरा सॉनिक होती है याद रखेगा noise pollution से बहुत सारी चीज़े हो सकती है खराब हो सकती है बाड़ी में तो इसको भी याद रखेगा यह chapter भी complete LED का मतलब होता है light emitting diode याद रखेगा पूछी जा सकती है light emitting diode एक बिल्टिश केमिस्ट है थे विलियम निकॉलसन 1753-815 में उन्होंने जो है एक इमस्ट करके रॉड को जो है करन्ट पास करके दिखाया ठीक है तो इनका important है पटाटो को आप टेस्ट कर सकते है करन्ट के नहीं पटाटो में करन्ट आ सकता है ठीक है उसके अलावा जो important 35 में electroplating है electroplating का मतलब होता है दो एक copper sulfate वगेरा का solution लेने के बाद में बीच में दो cathode और anode बना के किसी चीज की cutting करना electroplating के लाती है सौने वगेरा पर जो polish होती हूँ electroplating के जरीए होती है याद रखिएगा इसको utensil वगेरा जो साफ की जाते है वो भी electroplating के जरीए ही होती है तो ये भी important चीज़ है इसमें याद रखिएग electroplating क्या है galvanization है कि यहाँ और term है galvanization जो होती है zinc की परच चड़ाई दी आती है iron party कैसे galvanization कहते है क्या कहते हैं इसे galvanization कहते है इसको जोड़ा सा याद रखिएगा क्या बोलेंगे इसको galvanization galvanization ठीक है चलिए next chapter लेंगे इसके बाद natural phenomenon है electroscope का इस्तमाल आप जानते ही है मौसम वगेरा देखने के निए लाइटिक के दौरान क्या करते हैं क्या नहीं करते हैं या याद रखिए खुलीवी जगा पे जाने ही चाहिए जब thundering हो रही हो और earthquake जो सबसे जादा बड़े बड़े earthquake थे 8 October 2005 को आया ये उड़ी में और टंग धर में टाउंस में जो नौर्थ कश्मीर के टाउंस हैं और 26 जनवरी 2001 को भुज में आया था खुजरात में इसने बहुत जादा तबाही मचाई थी अर्थ को एक क्या है और अर्थ को एक कैसे आता है जो अर्थ की plates हैं उसके अंदर जब एक तरीके से कहना चाहिए उसके अंदर disbalance हो जाती तो उसको जो है फिर वहाँ पे क्या है अर्थ को एक आ जाता है ठीक कश्मीर के अर्थ को एक की तस्वीर दिखाईए तबाही की अर्थ की जो layers है वो तीन है सबसे उपर की जो होती crust होती है उसके बाद mental है फिर उसके बाद जो है नीचे आ जाएगी फिर आपके outer core और inner core ठीक है याद रिखी structure की अर्थ की structure को सिस्मीक या सिस्मो गिराफ जो है आपका जो है जो अर्थ के काता है उनको नाप सकता है सिस्मो गिराफ ठीक है वोकम्प को इसके बाद जो है production क्या के ले सकते हैं ठीक है इसके नहीं है जो है central building of research institute रुड़की ने एक अर्थ के रेस्टेंस houses को develop किया है central building research institute ने याद रखिएगा इसको यह important है इस chapter में last of reflection याद रखिए incident ray याद रखिए incident ray reflected ray ठीक है और इसके अलावा normal क्या होता है angle of incidence angle of reflection क्या होता है यह याद रखिएगा इसमें इसमें regular reflection diffuse diffuse का मतलब जहां पर regulation जो है reflection सहीं ना हो और इसके बाद जो है multiple images कैसे आप ले सकते हैं ठीक है kaleidoscope क्या होता है हमारी अगर eyes की बात करें तो eyes में जो है तीन लेयर होती है इसके लेरा, koroid और kornia आख में पीछे noptic nerve होती जो पढ़के बताती ही retina पे image बनती है जो lens होता है वो convex होता है एक जगह होती है हमारी आख में जिसे कहते है blind spot क्या कहते है blind spot यहां पर जो है vision बिल्कुल नहीं होता है यह भी याद रिखिए important point है ब्रेल लिपी का विश्कार जो है एक scientist थे लूइस ब्रेल उन्होंने किया और 18-21 में इन्होंने यह पबलिश करी किताबे होती हैं जिसमें उबरे हुए एक्चर लिखे होते हैं और अंधे लोग उसे असानी से पढ़ सकते हैं ठीक है यह chapter भी आपका complete करा दिए इसके बाद सबसे पहली चीज़ एस्ट्रोनोमी है एस्ट्रोनोमी कहते है इस्ट्रोनोमी कहते है इस्ट्रोनोमी कहते है उनके बारे में पढ़ने को मून के फेज याद रखी फेज़ ऑफ मून क्या क्या होते है ठीक है और रेवलूशन याद रखी 27 दिन 6 घंटे में चांद जो है रेवलूट करता है चांद पर पहला आदमी जो गया वो अमरीका से थे उनका नाम था नील आलम स्ट्रोंग 29 जुलाई 1979 को वो चांद पर पहुँचे और भारत से जो पहले आदमी चांद पर गये उनका नाम था राकेश शर्मा ठीक है याद रखीएगा सन हम से करीब 150 मिलियन किलो मीटर दूर है इस्टेंस का सबसे बड़ा यूनिट लाइट येर होता है याद रखीए लाइट येर होता है सबसे बड़ा यूनिट स्पीड जो होती है सनलाइट की 3 इंटू 10 दूदी पावर 8 मीटर पर सेकिंड होती है यानि 30 करोड मीटर पर सेकिंड इस्टार्स का जो गुरूप है वह इंट शेप में जब आ जाता है उसे तो कंसलेशन कहते हैं ये कुछ कंसलेशन है ग्रेट बियर है कंसलेशन इसका और ओरियन ठीक है कॉसी ओपिया लियो मेजर ठीक है ग्रेट बियर ओरियन ये कैसा ओपिया लियो मेजर ये याद रखिए उर्सा मेजर जिसे सब तृषी कहते हैं ये भी कंसलेशन है ओरियन भी एक जो हैगा कंसलेशन है स्रिया सायरस इस तरीके से प्लिनेट रिवाल्ड करते हैं अर्थ सन की चारों तरफ को यह आपको दिख खाया गया है अर्थ का रेविलूशन थिरी सिक्स्टी फाइव डेज सिक्सावर में कंप्लीट होता है इस तरीके से ये च्छे घंटे जो है एक पूरा दिन बना लेते हैं चैचोग चौबिस और इस तरीके से एक दिन इसका बढ़ जाता है पिलनेट्स के नाम पूछे जा सकते हैं याद रखेगा इस चैप्ट पॉलूशन की बात याद रखी पूछे जा सकते हैं एर पॉलूशन है गिलोबल वार्मिंग की पीछे हमने बात कर ली थी सी एफ सी की बात कर लेते हैं सी एफ सी जो है फॉर्म इंडस्ट्री से और रेफरीजेटर से और एर कंडिशन से आती है एरो सोर्ड स्पेस से आती है और नुकसान देती है यह जो कलर है आपको भी बताया था हमने एस्ट रहन की वज़ा से खराब हो रहा है इसी से गिलोबल वार्मिंग लीड कर लेती है हमने बताया था सी ओ टू मुक्खे ग्रीन गैस है ठीक है और सी एंजी जो है अच्छी गैस है क्योंकि यह लगबख जल जाती है ठीक है वाटर पॉलूशन जो है पानी में जो है गंदगी से पॉलूशन होता है गंगा एक्श पिलान जो था कब आया था आपका 1985 में याद रखेगा इसको जानवनों को बचाने के निए डबलू डबलू एप बनाया गया वर्ल्ड वाइट फंड यह याद रखेगा देखिए नीचे दिया भी इन्होंने गंगा एक्शन पिलान 1985 में आया था इसके निए एक नई मिनि के पानी को कहते हैं ठीक है रिसाइक किए अभी थिरी आर आपने पीछे पांच आर पड़े थे यहां थिरी आर हैं रिडियूस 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 रिसाइकिल याद रखेगा इसको रिडियूस कम करिए रियूस दुबारा कर लिजिए फ्रेंड यह हमने पूरी एक त आपको पसंद आई हो तो प्लीज ले एक और शेयर करिए अगर आप एक्जाम देने भी जा रहे हैं तो उससे पहले भी अगर यह देख लेंगे तो आपको यह बहुत फायदा देने वाली है विशियू अल डा बेस्ट फॉर यूर टेस्ट और जो इसकी आंसर की है हम एक्जाम की वो कल नौ बजए अपने चैनल पर अपलोड करेंगे तो मेरी तरफ से आपको बहुत बहुत शुप कामना है और विशियू अल डा वेरी वेरी बेस्ट तो आल उफ यू वूज आर गोइ हैं आप उन्हें भी बताईए इस चैनल के बारे में इस चैनल पर सारा content free है तो एक बार फिर से आप सब को शुब कामना है आपके paper के नहीं wish you all the best thank you very much to watch the full video